हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप zee5 वीडियो स्ट्रीमिंग app को अपने laptop में बड़े ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आपने zee5 app को अगर मोबाइल में इस्तेमाल किया है तब तो आप जानते ही होंगे कि zee5 app पर मूवीज़ और वेब सीरीज़ बहुत अच्छे तरीके से आप स्ट्रीम कर सकते हैं, उन्हें देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि zee5 app को अपने laptop में किस तरह से प्ले करेंगे। laptop में अगर आपको वीडियो स्ट्रीमिंग करनी है, अगर आपके यहाँ ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगा हुआ है और आप चाहते हैं कि थोड़ी बड़ी स्क्रीन पर वीडियो स्ट्रीम करी जाएँ, तो आप कैसे कर सकते हैं, आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, बहुत ही आसान है, सारे स्टेप्स को केयरफुली फॉलो करिएगा और आप बड़े ही आसानी से zee5 को अपने laptop में इस्तेमाल कर पाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने laptop में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है या किसी भी अदर ब्राउज़र को ओपन कर लेता है। मैं गूगल क्रोम का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो इसको ओपन करेंगे। दोस्तों, गूगल क्रोम को खोलने के बाद आप सर्च बार में लिखेंगे जेड डबल ई फाइव और सर्च कर देंगे। दोस्तों, zee5 इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा और यहाँ पर W W W dot zee five dot com इस तरह ये वाली लिंक जो है, इस वाली लिंक पर आप क्लिक कर लेंगे। दोस्तों, लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिख जाएगा। यहाँ पर जो है आप इसका जो वेब वर्जन है वो यहाँ पर खुलकर आ जाएगा बहुत ही आसानी से। अब हमको करना क्या है, हमको क्या है, हमको एक आइकन बनाना है अपने laptop में कि आइकन बनने के बाद हम डायरेक्ट उसी पर क्लिक करें, हमको कोई क्रोम ब्राउज़र की ज़रूरत ना पड़े। उसके लिए क्या है, हम सीधे यहाँ पर एक आइकन क्रिएट करेंगे। उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर राइट साइड में ऊपर यहाँ पर थ्री डॉट आपको देखने को मिलेंगे। इन थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद नीचे आना है और यहाँ पर लिखा है मोर टूल्स। इस वाले ऑप्शन के साइड में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट शॉर्टकट। दोस्तों, इस क्रिएट शॉर्टकट पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, क्रिएट शॉर्टकट पर क्लिक करने के बाद इस तरह का आपका क्वेश्चन मार्क वाला एक क्वेश्चन आएगा कि इसका या तो आप नाम zee5 रख सकते हैं या कोई भी नाम इसमें दे सकते हैं। तो मैं zee5 ही रहने देता हूं क्योंकि हमारा वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म का नाम ही zee5 है। तो यहाँ पर, यहाँ पर टिक कर देंगे ओपन एज विंडो और यहाँ पर क्रिएट जो लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्रिएट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसको यहाँ से कट कर देंगे और कट करने के बाद अपने गूगल क्रोम को भी मिनिमाइज़ कर देंगे या पूरी तरह से कट कर देंगे। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है zee5 का हमारा एक आइकन बन के आ गया है, ये जो कि शॉर्टकट हमने क्रिएट किया था। दोस्तों, इसको प्ले करने का एक और तरीका है, मैंने एक वीडियो बनाया था कि अपने laptop में डिज्नी प्लस हॉटस्टार को कैसे प्ले करते हैं। तो आप अगर आपको वो वाला वीडियो भी देखना है, आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार को कैसे प्ले करेंगे अपने laptop में, अगर वो वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन में आप क्लिक करके देख सकते हैं, वो वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है। तो दोस्तों, हमको zee5 प्ले करना है तो zee5 पे डबल क्लिक करेंगे।
दोस्तों zee5 पर डबल क्लिक करने के बाद इसको फुल स्क्रीन में कर लेते हैं। फुल स्क्रीन में करने के बाद इस तरह से देखिए ये एक app वर्जन है जो क्रिएट शॉर्टकट हमने किया था वो खुलकर आ गया है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, अगर आपने मोबाइल में अपना सब्सक्रिप्शन ले रखा है तब तो आपको सीधे यहाँ से लॉगिन कर लेना है। और अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं ले रखा है zee5 का तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये एक साल का सब्सक्रिप्शन ले लेना है और यहाँ पर आराम से आप प्ले कर सकते हैं। दोस्तों सब्सक्रिप्शन लेने के लिए यहाँ पर ये देखिए बाई प्लान लिखा हुआ है, यहाँ पर जाकर आप अपना प्लान कोई भी फोर नाइन्टी नाइन पर ईयर वाला या फिर कोई दूसरा प्लान ले सकते हैं। दोस्तों जैसे कि मेरा प्लान जो मोबाइल वाला चालू है तो अभी मुझे करना क्या है, मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा कैसे करना है। सबसे पहले सबसे पहले आपको लॉगिन करना है। दोस्तों जो आपके मोबाइल में लॉगिन है, अब आपको laptop में लॉगिन करना है, तो यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। यहाँ पर आपसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ अपना। दोस्तों मोबाइल नंबर यहाँ पर डालने के बाद यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो लॉगिन पर क्लिक करूँगा मैं जैसे ही। दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करने के बाद मुझसे ये देखिए एक ओटीपी मांगा जा रहा है जो मेरे मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर चार अंकों का एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ डाल देना है वन। इस तरह से दोस्तों देखिए मैंने ओटीपी अपना डाल दिया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना ओटीपी डाल दिया है और यहाँ पर मैं वेरीफाई पर क्लिक करूँगा। दोस्तों वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद देखिए मेरा जो zee5 app है वो पूरी तरह से खुल चुका है। जैसे कि यहाँ पर पहले लॉगिन और बाई प्लान लिखकर आ रहा था, क्योंकि मैंने कोई प्लान खरीद नहीं रखा था laptop में, ना ही लॉगिन कर रखा था, इसीलिए बाई प्लान और लॉगिन के ऑप्शन आ रहे थे। लेकिन मैंने लॉगिन करने के बाद वो दोनों ऑप्शन गायब हो चुके हैं और ये मेरी प्रोफाइल यहाँ पर बनकर आ चुकी है। तो दोस्तों zee5 app आपके अब laptop में चालू हो चुका है। अब आप जो भी मूवीज़ और जो भी मूवीज़ और वेब सीरीज चाहें यहाँ पर जो भी इस app में होती हैं वो सारी की सारी देख सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो दोस्तों ये थी वीडियो कि आप अपनी laptop में zee5 app को किस तरह से download करके वहाँ पर जो है प्ले कर सकते हैं मूवीज़ और वीडियोज़। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कोई वीडियो प्ले करके नहीं दिखा रहा हूँ कॉपीराइट की वजह से, लेकिन आप जो है लॉगिन करने के बाद या प्लान खरीदने के बाद बहुत ही आसानी से सारी मूवीज़ और वीडियोज़ प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। Thank you.